आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार विद्यार्थियों, Doubtnut में आपका स्वागत है। आज का हमारा प्रश्न है derivative of tan inverse under root one plus x square minus one upon x with respect to tan inverse two x under root one minus x square divided by one minus two x square is. तो इस क्वेश्चन में हमारे पास दो फंक्शन गिवन है। पहले वाले फंक्शन को मैं मान लेता हूँ एफ एक्स और दूसरे वाले फंक्शन को मैं मान लेता हूँ जी एक्स। ठीक है, तो हमें यहाँ पे एफ एक्स का डिफरेंशियल निकालना है with respect to g x. तो बेसिकली हमें यहाँ पे फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है f dash x divided by g dash x. इसकी वैल्यू कितनी है ये हमें फाइंड करना है। तो इसे फाइंड करने के लिए इन दोनों फंक्शंस का हम सेपरेटली डेरिवेटिव निकालेंगे। तो सबसे पहले हम एफ एक्स की अगर हम बात करें तो एफ एक्स हमारे पास है tan inverse under root one plus x square minus one upon x. तो इसको डिफ्रेंशिएट करने से पहले हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे ताकि इसका DIFFERENTIATION इजी हो जाए हमारे लिए। तो यहाँ पे मैं x को अगर tan थीटा पुट करूं तो यह आ जाएगा tan inverse under root one plus tan square theta minus one upon tan theta. ठीक है, ये ये बराबर है एफ एक्स के। तो one plus tan square theta जैसे कि आप जानते हो ये सेक्स स्क्वायर थीटा के बराबर होता है और under root sec square theta ये हो जाएगा सेक थीटा। तो ये बन जाएगा हमारे पास tan inverse sec theta minus one upon tan theta. ठीक है, अब यहाँ पे मैं सेक और टेन को साइन और कॉस में कन्वर्ट कर दूंगा तो ये हमारे पास होगा सेक को हम लिख सकते हैं one upon cos theta, sec theta को हम लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस थीटा और टेन थीटा को हम लिख सकते हैं sine theta upon cos theta लिख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम एलसीएम ले लें न्यूमरेटर की टर्म में, तो दोनों का जो डिनोमिनेटर है वो कॉस थीटा है और वो कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये हमारे पास बन के आ जाएगा tan inverse one minus cos theta divided by sine theta. तो वन माइनस कॉस थीटा को हम लिख सकते हैं two sine square theta by two using half angle property, और साइन थीटा को हम लिख सकते हैं two sine theta by two into cos theta by two. तो यहाँ पे टू से टू कैंसिल हो जाएगा और साइन से एक साइन कैंसिल हो जाएगा और ये सारा कुछ tan इनवर्स के अंदर चल रहा है और sine theta by two upon cos theta by two ये बन जाएगा हमारे पास tan inverse tan theta by two, ये बन जाएगा।
और ये एक दूसरे के tan इनवर्स और tan एक दूसरे के इन्वर्टेबल फ़ंक्शन है, एक दूसरे के इनवर्स हैं तो ये हमारे पास बन जाएगा tan tan इनवर्स और tan से एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा और ये बन जाएगा थीटा बाई टू और थीटा बाई टू की जगह हम लिखेंगे यहाँ पे, ये तो बन जाएगा पहले तो थीटा बाई टू और थीटा बाई टू की जगह हम क्या लिखेंगे, हम इसको x की टर्म्स में वापस ले आएँगे। X हमने tan थीटा पुट किया था तो यहाँ से हम थीटा लिखेंगे tan इनवर्स x तो ये बन के आ जाएगा हमारे पास half of one by two of tan inverse x तो ये हमारे पास आ गया इसका एफ़ एक्स अब इसका अगर हम डिफरेंशियल निकालेंगे एफ़ डैश एक्स तो tan इनवर्स एक्स का डिफरेंशियल होता है one upon one plus x square तो ये बन जाएगा one upon two into one plus x square ये आ गया हमारे पास एफ़ डैश एक्स की वैल्यू ठीक है? अब हमें क्या फाइंड करना है? अब हमें जी डैश एक्स फाइंड करना है। जी डैश एक्स फाइंड करने के लिए अगर हम जी एक्स को देखें जी एक्स हमारे पास यहाँ पे क्या गिवन है? जी एक्स हमारे पास यहाँ पे गिवन है two tan inverse two x under root one minus x square divide by one minus two x square इसको हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं। G x is equal to ये ये क्या गिवन है हमें? ये गिवन है tan इनवर्स की टर्म है ना? ये गिवन है tan inverse two x under root one minus x square divided by one minus two x square ठीक है? यहाँ पे मैं अगर x को साइन थीटा पुट करूँ तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा? G x will be equal to tan inverse two sine theta और यहाँ पे हमारे पास वन माइनस एक्स स्क्वायर में क्या आ जाएगा? One minus sine square theta. One minus sine square theta क्या होता है? कॉस स्क्वायर थीटा और ये टर्म पूरी रूट के अंदर है तो रूट कॉस स्क्वायर थीटा हमारे पास आ जाएगा कॉस थीटा। और नीचे वाली टर्म हमारे पास आ जाएगी one minus two sine square theta. यही आएगी। तो ये हमारे पास आएगा g x is equal to tan inverse ये आ जाएगा हमारे पास two sine theta by sorry two sine theta cos theta, ये हमारे पास किसकी आइडेंटिटी होती है? ये होती है आइडेंटिटी साइन टू थीटा की। और one minus two sine square theta को हम लिख सकते हैं कॉस टू थीटा, यही लिख सकते हैं। तो sine two theta upon cos two theta ये आ जाएगा tan inverse tan two theta and which is equals to nothing but two theta. अब टू थीटा की जगह हम यहाँ पे क्या पुट करेंगे? यहाँ पे हमारे पास x हमारे पास साइन थीटा है तो थीटा हमारे पास क्या आ जाएगा? साइन इनवर्स एक्स। तो ये आ जाएगा हमारे पास g x is equal to two sine inverse x. तो यहाँ से हम इसका डिफरेंशियल निकाल सकते हैं g dash x. G dash x is equal to nothing but two upon under root one minus x square. ये हमारे पास जी डैश एक्स की वैल्यू आ गई। अब हमें फाइंड क्या करना है? हमें फाइंड करना है f dash x divided by g dash x. तो एफ़ डैश एक्स हमारे पास क्या फाइंड किया था हमने? ये हमने फाइंड किया था one upon two into one plus x square.
और जी डैश एक्स हमारे पास क्या होगा, इसको मैं रेसिप्रोकल लिख देता हूँ, यह आ जाएगा under root one plus x square, sorry one minus x square है अपॉन टू। तो ये हमारे पास का आंसर आ जाएगा root one minus x square upon four times of one plus x square. तो ये आ गया हमारे पास f dash upon g dash of x. तो ये हमारा इसका आंसर है। ऑप्शंस में अगर हम चेक करेंगे तो हमारे पास ये ऑप्शन बी है हमारे पास ये वाला। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।